Hello students, welcome back to PrepON. So we are discussing editorial of the Hindu dated 5th November 2022. आज के इस पेज पर एक छोटा सा एडिटोरियल है और एक कॉलम है। The first column is about Pakistan which we are not taking. Pakistan की इंटरनल पॉलिटिक्स, उसमें जो इमरान खान पे हमला हुआ है उससे संबंधित है, थोड़ा व्यू पॉइंट है उसके बारे में, और इसको हम नहीं ले रहे हैं, not that important for us. And we all know that Pakistan is a different kind of state and a type of state in which an army has a country rather than a country has an army. ऐसा कहा जाता है पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जहां पर आर्मी के पास देश है, यूजुअली देशों के पास आर्मी होती है, तो इसे हम छोड़ देते हैं। आगे देखते हैं, एक एडिटोरियल है, इसमें रिमोट वोटिंग के बारे में है। 1 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा है, जब पिटीशन आया कि जो सर्विस वोटर्स होते हैं, जो आर्म्ड पर्सनल होते हैं या गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होते हैं जो रिमोटली पोस्टेड होते हैं, उनको तो पोस्टल बैलेट की अनुमति होती है, वह अनुमति जो एनआरआईज हैं, ओवरसीज वोटर्स हैं, उनको क्यों नहीं दे सकते? तो उस पर गवर्नमेंट ने कहा है we are in the process of doing this, हम इस प्रोसेस में हैं and we shall definitely do this. तो उस बारे में ये छोटा सा एडिटोरियल है। India has the largest diaspora of Indian population which 1.35 crore people living across the globe. छोटी-छोटी बातें इसमें हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। Currently the Election Commission of India allows enrolled overseas citizens to vote in person. अभी क्या होता है, जो भारत के बाहर भारतीय नागरिक रहते हैं उनको इन पर्सन आना पड़ता है, जहां पर उनका वोट रजिस्टर्ड है वहां पर वोट देने के लिए उन्हें फिजिकली प्रेजेंट होना पड़ता है। मतदाता सूची में नाम होना जरूरी है यदि आपको वोट देना है, तो अभी उनको इन पर्सन आना पड़ता है। तो इसके लिए बात है कि this is not an easy task, और वोट को इतनी अहमियत शायद वो ना दें कि इतना खर्चा करके बाहर से वोटर आएगा, तो क्यों ना जैसे सर्विस वोटर्स को जो रिमोटली पोस्टेड होते हैं, मान लीजिए जो हिली एरियाज पे पोस्टेड हैं, आर्म पर्सनल पोस्टेड हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस के लोग पोस्टेड हैं, उन्हें भारत ने सोवरेन गवर्नमेंट ने पोस्ट किया है, तो उनको ये सुविधा दी जाती है, एनआरआईज को भी दे दी जाए। The necessity to vote in person and the cost have for overseas citizens acted as a disincentive. Disincentive के तौर पे काम करता है। और ये बताया गया कि 2019 के इलेक्शन में, लोकसभा इलेक्शन में सिर्फ 25,000 लोगों ने ही, लगभग एक लाख लोग हैं, उनमें से इतने लोग ही वोट कर पाए थे। क्यों ना ये पूरा वोटिंग पोटेंशियल इस्तेमाल किया जाए। पहले भी ऐसा होता आया है कि जो एफर्ट्स इस बारे में हुए हैं उसके बारे में है कि 2014 में इलेक्शन एक कमेटी, इलेक्शन कमीशन ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी कि किस तरीके से ओवरसीज वोटर्स का मैंडेट, उनका वोट लिया जाए। इस संदर्भ में एक बिल भी इंट्रोड्यूस हुआ था पार्लियामेंट में, जिसमें आरपीए को अमेंड करने की बात थी और रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल्स एक्ट को अमेंड करने की बात थी, जिससे उनको भी ये किया जा सकता है। बट वो फाइनली जब सोलहवीं लोकसभा लैप्स हो गई तो खत्म हुई, डिसॉल्व हो गई, तो वो लैप्स कर गया। इन 2020 द इलेक्शन वो लैप्स कर गया। उसके एक साल बाद इलेक्शन कमीशन ने approached, the Election Commission approached the government to permit NRIs to vote via post ballots similar to the system already used by service voter, that is electronically transmitted postal ballot system ETPBS, which allows registering their mandate on a downloaded form and sending it to the returning officer of the constituency. आप वो जो लोकसभा विधानसभा क्षेत्र है जहां आपका वोट, आप वोटर के तौर पे रजिस्टर्ड हैं, आप वहां पर इंटीमेशन भेजेंगे कि मैं वोट देना चाहता हूं। सर्विस वोटर्स ऐसे ही करते हैं, तो उनको एक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म चला जाता है जिसे फिल करते हैं, वो अटेस्ट कराकर उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के रिटर्निंग ऑफिसर को भेज देते हैं, उनका वोट इस तरीके से कास्ट हो जाता है। तो यही सिस्टम इलेक्शन कमीशन ने 2020 में जब वो बिल लैप्स हो गया, सरकार से कहा इसको सोचा जाए। तो उसी संदर्भ में ये बोला गया, हम सरकार ने बोला है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि इसी तरीके से ओवरसीज वोटर्स का भी वोट करा दिया जाए। जो हमारा कानून है वो ये कहता है कि 2010 से पहले अगर 6 महीने से ज़्यादा, जो आरपीए कानून है, 6 महीने से ज़्यादा व्यक्ति नहीं है भारत में तो उसका वोट खत्म हो जाएगा। बाद में हुआ कि वो दे सकते हैं बट इन पर 2010 के बाद ये हुआ कि वो दे सकते हैं बट इन पर्सन दे सकते हैं, बट वो जब कॉम्प्रिहेंसिव बिल लाने की बात हुई तो बिल पास हो नहीं पाया। और ऐसा करने के लिए जो कंडक्ट ऑफ इलेक्शंस रूल 1961 है उनमें ही थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, और ये जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है वोटिंग का, पोस्टल बैलेट सिस्टम है, इससे होगा तो रजिस्टर्ड जो एनआरआईज वोटर्स भी वोट दे सकते हैं। Article 326 of the Indian Constitution allows citizens who are not less than 18 years of age and are not disqualified on certain grounds to be registered as a voter. 2014-15 तक इसको एक स्टैट्यूटरी राइट माना जाता था, सुप्रीम कोर्ट मानता था कि ये कानून से मिलता है, आरपीए से मिलता है, इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है। बट 2014-15 में एक हरियाणा का केस आया जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया it is a constitutional right, article 326 से मिल जाता है, स्टैट्यूटरी राइट नहीं है। तो this is about this right to vote जिसमें कुछ चेंजेस आ रहे हैं। दूसरा जो हमारा कॉलम है वो है COP 27 के बारे में। इसके बारे में जो बात उठाई है ऑथर्स ने वो है कि जो एनर्जी इनइक्विटी है वर्ल्ड में, ग्लोबल साउथ ग्लोबल नॉर्थ, इन्होंने दो फ्रेजेस इस्तेमाल किए हैं, ग्लोबल साउथ ग्लोबल नॉर्थ। ये जो टर्मिनोलॉजी है जो बहुत लॉजिकल तो नहीं है, बट ये देखा गया कि ग्लोबल नॉर्थ जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनको माना गया है और जो ग्लोबल साउथ वो देश हैं जो southern part of the globe में हुआ करते हैं। और डेफिनेटली देखने में आया कि हर तरीके से जो गरीब देश हैं, डेवलपिंग या अंडर डेवलप्ड देश हैं, वो ग्लोब के सदर्न पार्ट में ज़्यादा हैं। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को छोड़ दीजिए, अदरवाइज जो ग्लोबल नॉर्थ हैं वो रिचर कंट्रीज हैं, डेवलप्ड कंट्रीज हैं। ये इस पर डिपेंड करता है। एक 1980 के दशक में एक ब्रेंट लाइन बनाई गई थी, प्रपोज हुई थी ब्रेंट लाइन। ब्रेंट लाइन के बेस पर एक ग्लोबल साउथ ग्लोबल नॉर्थ की टर्मिनोलॉजी चलती है जो बहुत रिलायबल या बहुत लॉजिकल नहीं है। उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये मान लिया जाता है कि this particular, ये देखिए ये जो देश हैं ये एक इमेजिनरी लाइन है, इसमें ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड को छोड़ दीजिए, बाकी सब देश ये ग्लोबल नॉर्थ में आ जाते हैं और ये जितने देश हैं ये ग्लोबल साउथ में, Latin America, Africa, Asia, South East Asia, ये सारे के सारे ग्लोबल साउथ में आ जाते हैं। टर्मिनोलॉजी है जस्ट बाय the way. तो ये टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल हुई है। इनका ये कहना है कि जो ग्लोबल नॉर्थ के कंट्रीज हैं उनकी हिपोक्रेसी है कि वो सदर्न अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग कंट्रीज को एनर्जी सपोर्ट करने को तैयार नहीं है और फॉसिल फ्यूल के प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने को तैयार नहीं है, जबकि वो खुद भी ऐसी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके बारे में है। और वैसे भी कल मैंने आपको बताया कि शर्म एल शेख इजिप्ट में COP 27 होने जा रही है, conference of parties twenty seventh meeting, और रियो अर्थ समिट जो उन्नीस सौ बानवे में हुई थी वहां से ये चीज़ चलती चली आ रही है और ट्वेंटी सेवेंथ इसकी मीटिंग हो रही है। 1.5 डिग्री तक हमको रोकना है, जो टेम्परेचर 1.1 तो हो ही गया है, मैंने कल आपको बताया, उस तक रोकना है और जो कि संभव नहीं हो पा रहा है, 50% प्रोबेबिलिटी है कि ऐसा हो जाएगा। और, और जितने भी एमिशंस हैं उसके लिए developed countries are more responsible for more than half of these historical CO2 emissions, but उसका जो खामियाजा है वो पूरी दुनिया को भुगतना पड़ता है। और अब ओनस ये आ रहा है कि मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ग्लोबल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एमिशंस का असर कम किया जाए, उन्हें कम किया जाए। अब ये कहते हैं कि इसमें ग्लोबल एनर्जी इनइक्वालिटी है। 2021 तक as per the data provided by these two authors, 733 million people had no access to electricity, almost 2.6 billion people lacked access to clean fuels and technologies. The average per capita use of the richest 20 countries is 85 times higher than 20 poorest countries. ये कुछ डेटा है जो आप किसी भी मेंस के एग्जाम में इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये बोला गया है कि जो average per capita energy use है, जो दुनिया के 20 रिच रिचेस्ट देश हैं, उनकी जो बाकी देश हैं, जो सबसे गरीब 20 देश हैं, उनमें पर कैपिटा एनर्जी का कंपैरिजन करें तो 85 टाइम्स ज़्यादा है उन रिचेस्ट 20 कंट्रीज का as compare to the 20 poorest countries. तो एनर्जी अवेलेबिलिटी में ही बहुत बड़ा 85 टाइम्स का गैप है और डेफिनेटली एनर्जी सप्लाई और डेवलपमेंट का बहुत बड़ा संबंध होता है, कोरिलेशन होता है। इन्होंने ये बोला है कि एक और डेटा दिया है कि the average annual per capita electricity consumption of sub Saharan Africa, sub Saharan African countries में जो एवरेज पर एनर्जी अवेलेबिलिटी है वो 487 किलोवाट आवर्स है, जबकि ये 7750 किलोवाट आवर्स है OECD कंट्रीज का, जो डेवलप्ड नेशंस हैं। Alongside an infant mortality rate तिहत्तर है पर 1000 births in this sub Saharan African countries, जो कि सेवन है OECD कंट्रीज में। एमएमआर जो है वो 534 है पर वन लाख लाइव बर्थ्स, जो कि 18 है OECD कंट्रीज में। और पर कैपिटा इनकम यहाँ पर यूएस डॉलर 1645 है, जबकि यहाँ पर बयालीस हज़ार अट्ठानवे है OECD कंट्रीज की। तो developmental gap poverty energy inequity से निकल के दिख रहा है कि इतना बड़ा गैप है। The reality of global inequality was acutely evident during COVID nineteen ने इसको और एग्रीवेट कर दिया है। फूड प्राइसेस हो चाहे एनर्जी अवेलेबिलिटी हो, उसके बारे में है। Almost 90 per million 90 million people in Asia, Africa who gained access to electricity are cannot afford to pay it. Electricity की अवेलेबिलिटी है but cannot afford to pay it. इस बैकग्राउंड को देते हुए उन्होंने जब कंपैरिजन किया है एनर्जी अवेलेबिलिटी में साथ साथ डेवलपमेंटल पैरामीटर्स में, तो एक बहुत बड़ा गैप दिखाई पड़ता है। उस संदर्भ में कह रहे हैं कि ग्लोबल साउथ को डिमांड करना चाहिए एन ब्लॉक कि हमको एनर्जी, क्लीन एनर्जी की सप्लाई दी जाए। In this background COP 27 affords a critical moment to acknowledge and address the concerns surrounding energy access and security to the developing countries. अब यहाँ पर अपनी बात को सपोर्ट करने के लिए इन्होंने और एक इशू दी है, hypocrisy of the global north. कैसे ग्लोबल नॉर्थ हिपोक्रिट है, अपनी बात को जो रखते हैं और जो करते हैं उसमें फर्क है। In the United States 81% of the primary energies from fossil fuels. Global south को वो कहते हैं या डेवलपिंग नेशंस को कहते हैं फॉसिल फ्यूल्स के प्रोजेक्ट नहीं होने चाहिए, बंद किए जाए, जबकि उनकी खुद की 80% जो प्राइमरी एनर्जी है वो फॉसिल फ्यूल से आती है। ये यूरोपियन कंट्रीज में 76% हो जाया करती है। अब बात आती है कि 30 साल बाद देखा जाए तो बहुत कुछ चेंज नहीं हो रहा है। In July 2022 European Union voted to classify, अब देखिए अपने हिसाब से अपने फायदे के लिए 2022 जुलाई में हाल फिलहाल में यूरोपियन यूनियन ने ये क्लासीफाई किया है कि जो नेचुरल गैस का इस्तेमाल है वो ग्रीन और सस्टेनेबल एनर्जी के यूज में आ जाए। यूक्रेन क्राइसिस की वजह से, रशियन यूक्रेन वॉर की वजह से पूरा Europe is suffering from acute energy crisis. अब उस पॉइंट को लेते हुए तो उन्होंने ये बोला है नेचुरल गैस का इस्तेमाल को ग्रीन मान लिया जाए क्योंकि उनकी अपने ऊपर प्रॉब्लम है, और जबकि natural gas was responsible for 7.5 billion tons of CO2, that is 23% of the total CO2 emissions by the major fossil fuels natural gas responsible होती है 2020 के आंकड़े के अनुसार। तो अपने हिसाब से वो क्लासिफिकेशन कर लेते हैं। Additionally, in 2022, even coal consumption in the US and the EU is estimated to increase by 3% and 7%. और 2022 में देखा गया है कि यूएस में और ईयू में, यूरोपियन यूनियन में कोल यूसेज, फॉसिल फ्यूल का यूसेज पर्टिकुलरली कोल का 3% और 7% बढ़ गया है। तो दिस इज व्हाट जनरली कहा जाता है ऐसे देशों के लिए। वो ये कहते हैं do as what I say, don't do as I do. जो मैं कहता हूं वैसे करो, जैसे मैं करता हूं वैसे मत करो। तो ये उस संदर्भ में एक डेटा पेश किया है कि हिपोक्रेसी है डेवलप्ड नेशंस की। Bridging the energy gap of the global south using renewable energy alone is much bigger challenge. उस संदर्भ में आया है कि ग्लोबल साउथ के जो एनर्जी चैलेंज है उसको मीट करना चाहिए एंड डेवलप कंट्रीज की जिम्मेदारी बनती है इस एनर्जी इनइक्विटी को वो एड्रेस करें ताकि जो डेवलपमेंटल पैरामीटर्स हैं वो भी इंप्रूव हो जाएं ग्लोबल साउथ के। So this article is about this particular thing only. आज ये एडिटोरियल पेज पर ये दो ही आर्टिकल इंपॉर्टेंट हैं। दूसरा ये जीएसटी के बारे में है, जस्ट डेटा बेस्ड ज़्यादा है, और पहला पाकिस्तान के बारे में है। तो this is all about editorial page. Hope it is serving you better. आप कुछ चीज़ें इससे जान पा रहे हैं, कुछ इंटरकनेक्टेड चीज़ें हम ले लेते हैं, आपकी समझ में आ रहा होगा। So thanks a lot for watching this video and I request you do like it, subscribe it. और इसको देखते रहिए और इसके नोट्स बनाइए, इसको और एक्सपेंड कर देंगे और रिचर और यूजफुल आपके लिए बना देंगे in the time to come. Thank you very much.